जय हिंद दोस्तों and welcome to N D A Smile. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं government college of engineering Karad इस college के बारे में। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपके government college of engineering Karad का कैंपस रहता है और ऐसे ही ऐसा ही कैंपस आपको देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए जानते हैं आगे के बारे में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको इस college के बारे में पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। साथ ही साथ आपको कितने परसेंटाइल पे ये college मिलने के चांसेस है इसके बारे में भी बात करेंगे, Hostel fees के बारे में बात करेंगे, मेस के बारे में बात करेंगे, सभी चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो इसलिए आपको इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है। और दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट्स आता है तो उसे आपको कमेंट बॉक्स में पिंग करना। तो दोस्तों ये college की जो इस्टेब्लिशमेंट हुई थी वो नाइनटीन सिक्सटी में हुई थी, मतलब काफ़ी पुराना college है। और दोस्तों मैं बता दूं, जितना ज़्यादा काफ़ी पुराना college उतना दोस्तों आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलने के चांसेस रहते हैं दोस्तों, क्योंकि वहाँ पे वेल एक्सपीरियंस टीचर्स रहते हैं। साथ ही साथ वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी बहुत ही अच्छा रहता है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी पुरानी बिल्डिंग है, लेकिन जो इसका आर्किटेक्चर है, इसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है अंदर से, वो बहुत ही शानदार है। तो दोस्तों इसलिए आपको क्या करना है, ज़्यादा पुराना college उतना आपको अच्छे बेनिफिट मिलने के चांसेस रहते हैं। इस college का नाम है government college of engineering Karad, location Vidyanagar Karad Satara four one five one two four. दोस्तों ये रहा इसका प्रॉपर लोकेशन, आपको यहाँ पे ही college of engineering government Karad मिलने वाला है। तो दोस्तों ये है इसका प्रॉपर लोकेशन, आप यहाँ पे पिन कोड भी देख सकते हो four one five one two four. दोस्तों बात करते हैं इस college के बारे में। ये college का जो स्टेटस है वो एक गवर्नमेंट college है और एक ऑटोनॉमस भी college है। मतलब दोस्तों ये बहुत ही अच्छा college है आप सभी के लिए। ये college अप्रूव है A I C T New Delhi से। जैसे कि मैंने आपको पिछले बार भी बताया था, अगर college A I C T से अप्रूव नहीं है तो उस college की कोई भी वैल्यू नहीं होती है। इसलिए दोस्तों कोई भी college देखने से पहले आपको क्या करना है, वहाँ पे एडमिशन्स लेने के पहले ए आई सी टी से आपको अप्रूव है या नहीं है इसके बारे में आपको इंफॉर्मेशन निकालनी है। तो जैसे कि ये college government of college of engineering Karad, ये ए आई सी टी से अप्रूव है, इसलिए ये college बेस्ट है। रिकॉग्नाइज है गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र से और एफिलेटेड है शिवाजी यूनिवर्सिटी से, जो कि कोल्हापुर, सातारा ये जो यूनिवर्सिटीज आती है ये टोटली शिवाजी यूनिवर्सिटीज में इंक्लूड है।
इस college का ग्रेड है A, awarded by government of Maharashtra. अगर बात करें government college of engineering Karad इस college की वेबसाइट, तो इस college की जो वेबसाइट है वो W W W dot G C E Karad dot A C dot in. अगर आपको और भी डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इस वेबसाइट पे जाके आप आ, अपनी जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी क्वेरीज है, वो आप वहाँ पे सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों अगर बात करें ट्रांसपोर्टेशन की, तो यहाँ पे नियरेस्ट एयरपोर्ट है पुणे का, जो कि वो सेवनटीन पॉइंट फोर किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। उसके बाद नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है, नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है जो कि फोर karad का है, four point seven kilometre. Nearest bus stand है जो कि karad का है, वो जो फाइव किलोमीटर डिस्टेंस पे अवेलेबल है। दोस्तों मैंने आपको पिछले वीडियो में भी कई बार बताया है, जब भी आप ऑप्शन फॉर्म फिलअप करोगे उस समय आपको डी टी ए कोड की बहुत इंफॉर्मेशन और बहुत ही गरज रहने वाली है। तो इसलिए दोस्तों आपको क्या करना है, जो भी college है उसका डी टी ए कोड भी निकाल लेना है। हम आपको डी टी ए कोड का भी पूरा जो पी डी एफ है उसे सेंड कर देंगे, उसका भी हम एक स्पेशल इंफॉर्मेशन वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे डी टी ए कोड है government college of engineering Karad का सिक्स जीरो जीरो फाइव। दोस्तों ब्रांच की बात करते हैं इस college में सिविल engineering है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन है, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल। दोस्तों यहाँ पे कंप्यूटर साइंस एंड engineering नहीं है, तो यहाँ पे जो इंटेक कैपेसिटी है आप देख सकते हो यहाँ पे हमने डिस्प्ले कर दी है। सिविल की सिक्सटी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की सिक्सटी, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन की सिक्सटी, इलेक्ट्रिकल की सिक्सटी, मैकेनिकल की सिक्सटी। और दोस्तों अगर बात करें टोटल की, तो ये college में टोटल तीन सौ स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में रहते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस तरह से ये college है। बात करते हैं दोस्तों इस college का कट ऑफ, तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे कैटेगरीज हमने डिस्प्ले की है, साथ ही साथ ब्रांचेस वाइज भी हमने कट ऑफ डिस्प्ले किया है। जैसे बात करें ओपन का, जो सिविल का गया था वो अठहत्तर पॉइंट छह छह गया था, I T का छियानवे पॉइंट चार दो गया था, इलेक्ट्रिकल का नवासी पॉइंट पाँच ज़ीरो गया था, ए टी सी का तिरानवे पॉइंट सत्तर गया था, मैकेनिकल का छियासी पॉइंट छब्बीस। बात करते हैं ओ बी सी का, ओ बी सी का जो सिविल का गया था वो चौहत्तर पॉइंट एक सात है, I T का चौरानवे पॉइंट नौ सात है, इलेक्ट्रिकल का बयासी पॉइंट एक नौ है, ई एक्स टी सी का इक्यानवे पॉइंट पाँच सात, मैकेनिकल का इक्यासी पॉइंट छह तीन। अगर बात करें एस सी कैटेगरी का, तो जो सिविल का गया था वो बहत्तर पॉइंट पाँच सात, I T का गया था नवासी पॉइंट नौ पाँच, इलेक्ट्रिकल का गया था इक्यासी पॉइंट चार दो, X T C का गया था सत्तासी पॉइंट चार आठ और मैकेनिकल का गया था अठहत्तर पॉइंट एक चार। एस टी कैटेगरी का गया था सत्तानवे पॉइंट तैंतीस जो कि सिविल का गया था। I T का यहाँ पे बासठ पॉइंट तीन नौ, उसके बाद इलेक्ट्रिकल का आठ पॉइंट सात पाँच, ए एक्स टी सी का ज़ीरो पॉइंट चार दो गया था और जो मैकेनिकल है उसकी जो सीट्स है वो वैकेंट थी। ई डब्ल्यू एस का दोस्तों गया था जो कि सिविल का है बयासी पॉइंट चार दो, I T का गया था छियानवे पॉइंट छह एक, इलेक्ट्रिकल का गया था नब्बे पॉइंट छह नौ, ई एक्स टी सी का गया था तिरानवे पॉइंट चार आठ और मैकेनिकल का गया था अठासी पॉइंट दो पाँच। टी एफ डब्ल्यू एस का गया था सत्तासी पॉइंट नौ आठ जो कि सिविल का था, I T का गया था सत्तानवे पॉइंट चार दो, इलेक्ट्रिकल का इक्यानवे पॉइंट पाँच चार, एक्स टी सी का गया था चौरानवे पॉइंट छह दो और मैकेनिकल का गया था तिरानवे पॉइंट चार आठ। दोस्तों ये जो हमने आपको कट ऑफ बताए ये पूरे दोस्तों कैप राउंड वन का जो रिकॉर्ड है उसके हिसाब से है। आप जब कैप राउंड टू के लिए और थर्ड के लिए जाओगे तो इसमें थोड़े बहुत चेंजेस आते हैं, कैटेगरीज भी कम होती है, इसलिए दोस्तों आपको ये ध्यान में रखना है। हम ये जो भी आपको जो कट ऑफ बता रहे हैं ये पूरा overall cap round one, cap round three, cap round two के हिसाब से हमने आपको पूरा एनालिसिस बता रहे हैं जो कि रफ आइडिया है, बट ये दोस्तों एग्जैक्टली तो नहीं है, इसके आसपास जो क्लोजिंग रैंक रहती है उसके ऊपर डिपेंड रहता है। दोस्तों बात करते हैं Fees की, तो इस college की जो ट्यूशन Fees है वो फिफ्टीन थाउजेंड है, डेवलपमेंट Fees है वो thirty nine thousand eight hundred fifty है, यूनिवर्सिटीज एंड अदर Fees है जो कि thirty thousand five hundred seventy one है और टोटल Fees की बात करें इस college की जो कि eighty five thousand four hundred twenty one rupees है। इसमें पूरा डेवलपमेंट Fees साथ ही साथ universities and tuition fee included है। अगर बात करें कैटेगरीज वाइज तो दोस्तों जो eighty five thousand four hundred twenty one rupees है वो ओपन कैटेगरी के लिए, S C and S T के लिए forty four thousand five hundred seventy one rupees है, V J D T N T one two three O B C S B C इनके लिए forty four thousand four hundred twenty one rupees है, E B C S E B C E W S इनके लिए seventy seven thousand nine hundred twenty one rupees है, टी एफ डब्ल्यू एस के लिए seventy thousand four hundred twenty one rupees है। तो दोस्तों ये पूरा है, ये दोस्तों एग्जैक्ट अमाउंट नहीं है बट अप्रोक्सीमेटली अमाउंट है जो कि इसी इसी हिसाब से रहता है। एक दो हजार यहाँ पे इंक्रीज हो सकते हैं हर साल, वैसे कोई भी college इंक्रीज करता है क्योंकि यहाँ पे हर साल दोस्तों जो आपके कॉलेजेस है उसमें डेवलप होता है तो इसलिए वहाँ पे डेवलपमेंट Fees लगती है।
दोस्तों आप हॉस्टल इंफॉर्मेशन देख सकते हैं, यहाँ पे स्क्रीन पे हमने मेंशन की है। तो दोस्तों Hostel fees का जो टोटल रहता है, टोटल अमाउंट है वो seven thousand seven hundred rupees है। और दोस्तों जो मेस है उसका आपको यहाँ पे आप देख सकते हो गर्ल्स के लिए और बॉयज के लिए कितना आपको डिपॉजिट करना है, nine hundred thirty three hundred nine thousand three hundred fifty rupees आपको डिपॉजिट करना है और गर्ल्स के लिए एट थाउजेंड। तो ये था दोस्तों आपको हॉस्टल इंफॉर्मेशन। अब बात करते हैं Placement रिपोर्ट की। दोस्तों आप सभी को पता है आप जब भी engineering करते हो तो आप Placement के लिए करते हो, ताकि आपको चार साल के बाद एक प्रॉपर जॉब मिले, जिसके कारण आपको जो आपकी इनकम है वो करंटली आ सकती है। तो दोस्तों जैसे कि इस college में जो academic year twenty two and twenty three यहाँ पे कंपनी ने विजिट की थी फिफ्टी थ्री में फिफ्टी थ्री जो कि बहुत ही कम थी इस college के हिसाब से, और जो ट्वेंटी थ्री में की थी वो वन ट्वेंटी फोर है। मतलब यहाँ पे इस साल बहुत ही अच्छे अच्छे कंपनीज आई है। टोटल प्लेस हुई थी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में वन जीरो सिक्स और ट्वेंटी थ्री में हुए टू सेवेंटी सिक्स, मतलब यहाँ पे काफी अच्छा एक ग्राफ इंक्रीज हो रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों मैक्सिमम पैकेज फिफ्टीन एल पी ए का गया था और दोस्तों जो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में वो एटीन एल पी ए का गया था, मतलब पैकेज भी ठीक ठाक ही गया। बट दोस्तों जो इस college के हिसाब से है एवरेज और मिनिमम पैकेज ये बहुत ही कम है। तो दोस्तों ये भी आपको इंक्रीज करना है, तो इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पे अच्छा अच्छा परफॉर्मेंस करना है, जिसके कारण जो आपका ये जो ग्राफ देख रहे हो आप यहाँ पे कितनी कंपनीज ने विजिट की थी वन ट्वेंटी फोर ने, तो दोस्तों और टोटल प्लेस हुए टू सेवेंटी सिक्स, मतलब ये दोनों का जो रेशियो है वो बहुत ही अच्छा है। बट दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, पैकेज को रेशियो को इंक्रीज करना है, जिसके कारण जो भी आपके जूनियर आएंगे जूनियर आएंगे उनको और भी मोटिवेशन मिले ताकि वो भी इस college में एडमिशन्स करें। वैसे ये college बहुत ही अच्छा college है, मैं आपको बता दूं। साथ ही साथ ये गवर्नमेंट भी college है और ये ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट भी है, मतलब यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी एग्जाम की रिगार्डिंग। तो दोस्तों आपको ये college बहुत ही बेस्ट है, आप आपके ऑप्शन फॉर्म में आराम से इस college का नाम फिलअप कर सकते हो। आप बात करते हैं ब्रांच की, तो आपके हिसाब से आप ब्रांच ऐड कर सकते हो कि एग्जैक्टली आपको कौन सी ब्रांच चाहिए। तो दोस्तों ये था पूरा रिव्यू। दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट्स आता है तो आपको मुझे कमेंट बॉक्स में पूछना है। तो दोस्तों thank you for watching, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए और जल्दी से जल्दी हमारे वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दीजिएगा। उसके बाद हम और भी आपके लिए कुछ जो गिफ्ट्स है उसे ओपन करने वाले हैं, मतलब उसे हम रिवील करने वाले हैं आपके साथ। तो आपको जल्दी जल्दी हमें वन के सब्सक्राइबर कर देना है। तो मिलते हैं दोस्तों इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।